तो दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आप पक्के में अपना बिजनेस करते हैं, आप जो अपना व्यापार है वो पक्के में करते हैं, तो आपको उससे क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Deepak Baisla और दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाला, कृपया इसे एंड तक देखें। तो दोस्तों मेरा यहाँ पे पक्के में बिजनेस करने का मतलब क्या है कि जब भी आप सेल ऑफ गुड्स करते हो या सप्लाई ऑफ सर्विसेज करते हो तो उसके साथ में इनवॉइस जरूर रेज करते हो। सेकंड दोस्तों, अगर आप कुछ परचेज करते हो या तो आप गुड्स ले रहे हो या सर्विसेज ले रहे हो तो उस केस में भी आप परचेज का इनवॉइस ले रहे हो, सर्विस का इनवॉइस आप ले रहे हो अपने पास। साथ ही दोस्तों आप जितनी भी सारी ट्रांजैक्शंस हैं उनको आप प्रॉपरली मेंटेन करते हो, books of accounts को मेंटेन करते हो एज पर जो भी आपका एप्लीकेबल लॉ है। तो दोस्तों अब मैं बात करता हूँ फायदे। जब भी आप अपना पक्के में बिजनेस करते हो तो आपको सबसे बड़े बेनिफिट्स क्या होते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट दोस्तों मेरे पास यहाँ पे एक जो है, यानी कि जो हमारा बेनिफिट है वो कौन सा है कि आपको ईजिली लोन्स अवेलेबल हो जाते हैं, यानी कि आपको बैंक्स आराम से लोन दे देता है अगर आप अपना पक्के में बिजनेस करते हैं तो। सेकंड दोस्तों आपको गवर्नमेंट के टेंडर्स ईजिली मिल जाते हैं। इसका मतलब यह है कि जब भी आप proper books of account maintain करोगे तो ऑब्वियसली आपके सेल परचेज प्रॉपर उसमें शो होंगे, जिसकी वजह से आपके टर्नओवर भी दोस्तों प्रॉपर दिखेगी और फाइनेंशियल्स भी मजबूत बनेंगे। तो इसकी वजह से आपकी प्रॉपर आईटीआर भी जाएगी और जिसके बेसिस पे आपको गवर्नमेंट टेंडर इजीली आराम से मिल जाते हैं। तो दोस्तों तीसरा सबसे बड़ा बेनिफिट हमारे पास यहाँ पे क्या है कि आप अपने डेटर के अगेंस्ट में, यानी कि जब भी आपका डेटर पेमेंट में डिफॉल्ट करता है तो उस केस में आप उसके अगेंस्ट में रिकवरी का केस डाल सकते हैं। अब दोस्तों मैं बात करता हूं चौथे पॉइंट की। बेसिकली चौथा पॉइंट कहता है कि अगर आप एमएसएमई में एनरोल करते हो अपने आप को, यानी कि Udyam Registration आप लेते हो, तो दोस्तों यहां पे भी आपको सबसे बड़ा बेनिफिट मिलता है पक्के में बिजनेस करने का, क्योंकि एमएसएमई भी कहीं ना कहीं तक हेल्प करता है आपकी डेटर्स की रिकवरी करने में। साथ ही दोस्तों एमएसएमई पूरा एनरोल करने के लिए जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होता है उसके लिए मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया हुआ है कि Udyam Registration आप सेल्फ से भी कर सकते हैं। तो दोस्तों उस वीडियो का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है, उस वीडियो को दोस्तों आप हमारी जरूर रेफर करें। और दोस्तों यहाँ पे जो पांचवा सबसे बड़ा फायदा हमारे पास क्या है कि आप अगर पक्के में बिजनेस करते हो तो आप स्टार्टअप इंडिया स्कीम के बेनिफिट जो जो है उन सबका फायदा उठा सकते हो। और दोस्तों सिक्स पॉइंट हमारे पास यहाँ पे क्या है जो हमें बेनिफिट मिलता है कि आपकी जो फर्म की गुडविल है, आपकी जो कंपनी की गुडविल है वो मार्केट में क्रिएट होती है। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ यहाँ पे सातवें इंपॉर्टेंट पॉइंट की कि अगर आप अपना पक्के में बिजनेस करते हो तो दोस्तों आप इजीली इन्वेस्टमेंट और फंडिंग आराम से ले सकते हो मार्केट में से, क्योंकि वो आपको किस बेसिस पे मिलती है, आपके फाइनेंशियल्स के बेसिस पे मिलती है, आपके फ्यूचर प्रोजेक्शंस के बेसिस पे मिलती है, आपके रेवेन्यू ग्रोथ मॉडल के बेसिस पे मिलती है। तो दोस्तों वो कैसे पॉसिबल होगा जब आप अपना पूरा बिजनेस पक्के में करेंगे तो। अब दोस्तों बात करता हूं मैं एट पॉइंट की कि अगर आप अपना पक्के में बिजनेस करते हैं तो ऑब्वियसली आप अपनी कंप्लायंसेस को भी टाइमली करोगे। और आप दोस्तों अगर आप टाइमली कंप्लायंसेस करोगे अपनी तो आप जो भी पेनल्टी की प्रोविजंस है, जो भी प्रोसिक्यूशन की प्रोविजंस है, उनसे आप बच के रहोगे। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको सारे पॉइंट्स बताए कि अगर आप पक्के में बिजनेस करते हो तो आपको ये सारे बेनिफिट्स हो सकते हैं।
I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस वीडियो से रिलेटेड या इस टॉपिक से आपको कुछ भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंच के उसका रिप्लाई करेगी। और हाँ, इस वीडियो ने आपको कुछ ना कुछ एक वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन दी होगी, कुछ ना कुछ एक सॉल्यूशन प्रोवाइड किया होगा, इसलिए इस वीडियो को हमारी लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना चैनल को, आपने नीचे लाल बटन उसको दबाएं ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम टाइम पर मिलती रहे। Thank you.